कुम्ब राशी कोई शर्मना गटना होने वाली हैं? कोई अपना शर्यंतर रचा रहा हैं? नमस्कार दोस्तो जय भुलेनाद दोस्तो आज हम आपको 23 मार्च की कुम्ब राशी भईशे बताने वाले हैं दोस्तो इस दिन आपको बहुती संबल करना होगा और आपकी जीवन में कुछ शर्मना गटना आज हो सकती है या फिर कोई व्यक्ति हो या फिर कोई दुश्मन हो जो आपकी खिलाप कोई शर्यंतर भी रचा रहा हो तो इसकी बारे में विस्तार से बाते करेंगे तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें अंतर तक जरूर देखें दोस्तो अगर आपके जीवन में कोई प्रॉब्लेम चल रही है या फिर आपको किसी भी तरख का परिशानी जो की बार-बार सता रही है उसका अगर हल जोती शास्तर के अनुसार और कुंडली के अधर पर जानना चाते हैं तो आप हम से डियरेक्टली संपर कर सकते हैं आपको डिस्प्ले पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक नंबर मिल जाएगा वहाँ डियरेक्टली कॉल करके और फिर वाटसप मैसेज करके सबी प्रॉब्लेम परिशानियों का समाधान आप जान सकते हैं दोस्तो हमारी तरफ से ये दी जानी वाली सेवा शेशुल्ख है इसके लिए मामूली फीज ली जाती हैं जिसे आप गुरु दक्षिना भी समझ सकते हैं और हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशुपल को भी सब्सक्राइब जरू करेगा तो चले बिनात गवाई जानते हैं अब कुम राशी के बारे में दुस्तोर स्वास्तिय या आर्थिक चिंताएं अभी आपको परिशान कर सकती हैं जिसे से आप बन्दा हुआ या सीमीत महसुस कर सकती हैं अपनी विश्ट्वसों के बारे में पूरा ज्यान प्राप्थ करने के लिए यात्रा करे अपनी देखबाल के लिए समय निकालने क्योंकि बदलाव अभी निच्चित है तंदुरुस्ती को प्रात्मिकता दे आपके सितारे बता रहे हैं कि आपने बहुत महनत कर ली हैं इसलिए अप कुछ देर आराम करने का वक्त आ चुका है अपने व्यक्तिगत स्वास्ते पर धहन दे जीवन में आये उतार चड़ों से भी आपको लाभी होगा हर क्षेतरों में जीत मिलेगी जीतने का मज़ा तभी आता है जब सभी आपके हारने का इंतजार कर रहे हो दोस्तों आप बात करते ही कि आपको कुछ से बातों का दिहन रखना है उसके बारे में दफ्तर में बॉस के साथ तालमिल बिगड सकता है हो सकता है आपके बॉस काफी गुसे में रहे और उनके कड़वे बोल आपको दुखी कर सकते है हलाकि यह समय हताश और निराश होने का नहीं है बलकि अपने और से कड़ी मेहनत करने का है इसलिए आप अपनी गलतियों से सबक ले और अपना सर्वसरेष्ट देने का प्रयास करे व्यापर से जुड़े जातकों को लाब कमाने के लिए काफी कड़ा परिश्रम करना पड़ सकता है हलाकि ऐसी स्थित्य ज्यादा समय तक नहीं रहेगी जल्द ही चीज़े आपके पक्ष में रूख करती नजर आईगी पारिवारी जिवन में स्थित्या सामने रहेगी दोस्तों अब बात करते ही कि आपका सामने सर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में हाली में हुआ कोई नुकसान आपके दुख का कारण बसकता है बुरे और जोखिम बरे व्यवहार से बचें क्योंकि यह आपके अपवान या फिर खरब स्वास्ते का कारण बनेगा दोस्तों के साथ सामाजिक बात्चित का अनद ले आने वाले दिनों में अच्छा भग्य आपका इंतिजार कर रहा है अगर आप पार्टनर खोज रहे हैं तो आपकी तलाश भी खत्म होने वाली है प्यार, रोमांस और अन्य भावनाओं पर नियंतन रखे खुशे और दिल्चस भी चरंद सीमा पर हैं कि तो सोचकर ही खर्च करेगा क्योंकि अब जो खर्च करेंगे वही बाद में आपको प्रोब्लम खड़िक कर सकती है खर्च जो भी करेंगे लिमीट पर करेगा और सेविंग्स बचा कर रखेगा वरना बाद में आपको बहुत सारी परिशानें का सामना करना पर सकता है मनुश्य द्वारा की गई सबसे बड़ी गलती ही बहुश में अच्छे निरने लेने में साहता करती है क्यानि कि जो भी असपलता मिल रही है या फिर जो भी गलती हैं आप अपनी जिवन में कर रहे हैं उसे आपको अच्छी सीख मिलेगी और आप अपनी भुश में अच्छे निरने लेने में समर्थक रहेंगे तो चलिए आप बात करते ही कि 23 मार्च की दिन किस तरह की शर्मना गटना हो सकती हैं उसके बारे में जान लेते हैं दोस्तों कोई शर्मना गटना यानि कि एक कोई ऐसी गटना या फिर एक कोई ऐसी बात जो कि आप अपने परिवार वालों के सामने नहीं लाना चाहते हैं या फिर अपने दोस्तों के सामने जो कि नहीं लानने चाहते हैं जैसे कि आपके मान सम्मान में थोड़ी बहुत गिरावट हो जाएं या फिर कुछ ऐसा कारे जो कि दो नंबर का हो सकता है या फिर किसी लड़की का मामले में या फिर अंटी के मामले में हो सकता है तो ऐसी कुछ बाती हो सकती है जो कि किसी के सामनी अगर आ जाए तो वहाँ पर आपके मान सम्मान को ठेस कौन सकता है यह पिर आपके मान सम्मान में गिरावट आ सकती है तो ऐसी बात आज सब के सामनी हो सकती है जिसे कि आप शर्मनाक मसूस कर सकते है तो दोस्तों कुछ गलत भी कारें बल्कुल भी ना करेगा गलत जो कारें रहते हैं उनसे चार कदम आपको दूर ही बनाए रखना है तो चलिए आप बात करते हैं आपका धनर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में दुनिया की बुराईयें, गदगी और पाप से परिशान होकर आप आज की दिन अध्यात्मिक कारें में लगा सकते हैं अपमान से बचने के लिए कुछ बातों को रहसी बनाए रखना आप बहतर होगा आज आपकी मानसिक शक्तियां आपको तारीफ और पुरसकार का हगदर बनाएगी आपकी जीवन का यह समय प्यार और रोमान से भरपुर है अगर आप सांसारिक सुख का अनभो करना चाहते हैं तो जीवन सातिक के तलाश करें कम से कम आज अपनी कम्यों को दिमाग से बाहर निकाल दे इस अद्बुद दिन का अनदले और अपनी दिल वद दिमाग को उन संभावनों के लिए खुला रखे जो अब आपके सामने है दोस्तों लोर अशिपल के बात करें तो इस समय परिवार और स्वाई के स्वास्ता का खास दिहान रखें क्योंकि किसी लाई इलाज बेमारी के कारण अस्पताल के चक्कर लगाने पर सकते हैं लव प्यार और महबत के लिए समय उजवल है और जहां आपको रोमांस सुक की कमी महसुस नहीं होगी तो तयार रहे इन खटी मीठे अन्वों के लिए प्रेम का इंदरुधनुष आज आप पर मुस्क्रा रहा है और आप संसरिक सुक का अन्वों भी करने के लिए उस्तोख है अगर आप जिवन साती खोज रहे हैं तो आपकी खोज अब खत्म होने वाली है आपका रोमांस उत्तेजक्ता और परमानदर आपके रिष्टे को अर्ष तक पहुंचा देगा दोस्तो आप बात करते हैं आपका करियर रश्चिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आज आप अपने लंबे समय से रुके हुए कारियोजनाओं को पूरा कर सकेंगे इससे ना केवल आपको मांसिख श्यांती मिलेगी बलकि करियर में भी रुद्धी होगी अपने काम को समय पर पूरा करने की कोशिश करें इससे आपके अधिकारियों पर आपका बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ेगा और आप अब बेकार के तनाव से भी बच पाएंगे दोस्तों आप बात करते हैं आपका स्वास्त्राशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आपके सकरत्मक विचार ही किसी भी बीमारी को दूर करने में लबदायक होंगे आपका अच्छा स्वास्त ही आपको खुशनुमा बने रहने में मदद करेगा तो सबसे पहले स्वास्त की और देखेगा अगर आपका स्वास्ता अचा रहेगा तो आप किसी भी कारे में बिना अलस के उस कारे को पुरा कर पाएंगे अपना पूरा ध्यान केंद्रित करके उस कारे को समय पर पुरा कर पाएंगे और उसमें अच्छा कासा प्रॉफिट भी कमा सकते हैं दोस्तों स्वास्ते अच्छा रखने के लिए हर रोज व्यायम करेगा और योगा करेगा तो दोस्तों आज की सुड़ों में बस इतना है वीडियो अगर आपको अच्छा रगा तो इस वीडियो को लाइक करेगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के संग शेयर करेगा और हमारी चैनल ट्रेंडिंग राशिपल को सब्सक्राइब जरू करेगा क्योंकि इसी तरह हर राशिपल के रलेटर वीडियो आपको हर रोज देखने को मिलेगी जिससे आने वाले दिनों के बारे में आप पहले से अनुमान लगा सकते हैं तो आज की शुरू में बस इतना ही दोस्तों मिलते एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद